आज ही Doubtnut ऐप डाउनलोड करें। Doubtnut पर होगा अब आपके सभी मैथ्स, Chemistry, PHYSICS और Biology डाउट्स का सफाया। बस अपने क्वेश्चन की फोटो खींचो, उसे क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सोल्यूशन पाओ। Download now.
Hello everyone, Doubtnut में आपका स्वागत है। Two resistance are connected in two gaps of meter bridge. The balance is 10 centimeter from the zero end. A resistance of 20 ohm is connected in series with the smaller of the two. The null point shifts to 20 centimeter. What is the value of bigger resistance? Okay, so basically अपने को बताना है कि जो MeterBridge है उसके अंदर जो बिगर रेजिस्टेंस है उसकी वैल्यू कितनी होगी। ओके, सो पहले अपन इसके लिए डायग्राम बना लेते हैं। सो, अपने पास क्या है, दो रेजिस्टेंस हैं। ओके, सो इनमें से एक स्मॉलर रेजिस्टेंस है एंड क्या है, बिगर रेजिस्टेंस है। ओके, सो बेसिकली ये क्या है, एक MeterBridge है। इसके अंदर यहाँ क्या है, गैल्वेनोमीटर कनेक्टेड है। एंड स्टार्टिंग में अपने को कह रखा है जो बैलेंस पॉइंट है जीरो एंड से वो कितना दे रखा है अपने को, 10 सेंटीमीटर। ओके, सो बेसिकली ये जो डिस्टेंस है वो टोटल कितनी होगी, 10 सेंटीमीटर। ओके, एंड इसको मान लेते हैं P resistance, P ohm, and ये है क्यू रेजिस्टेंस। ओके, सो अपने को कह रखा है कि दो रेजिस्टेंस है, एक इनमें छोटा है एंड दूसरा इनमें क्या है, बड़ा है। ओके, सो अज्यूम दैट जो P है वो बड़ा होगा किससे, Q से। ओके, एंड MeterBridge की कंडीशन के अंदर सो P बाई Q वो इक्वल किसके हो गया, 10 अपॉन 90, यानी कि बड़ा वाला, यानी P बाई Q इक्वल किसके हो जाएगा, 10 बाई 90 सेंटीमीटर, जो रिमेनिंग डिस्टेंस बच गई। ओके, ये वाली यानी कि 90 सेंटीमीटर। ओके, सो यहाँ से P की जो वैल्यू आ जाती है वो आ जाती है P इक्वल Q अपॉन 9। सो बेसिकली यहाँ से अपन को क्या देख रहे हैं कि जो अपन ने अज्यूम किया था P ग्रेटर देन Q वो एक मिथ है। ओके, सो यहाँ से पता लगता है अपने को Q है वो 9 टाइम्स ऑफ P है। ओके, यानी कि Q बड़ा है, जो Q वाला रेजिस्टेंस है वो क्या है, बड़ा है P से। ओके, एंड अब अपने को कहा गया है क्वेश्चन के अंदर कि जो 20 ओम का जो रेजिस्टेंस है वो कनेक्टेड किया गया है in series with the smaller of the two, यानी इन दोनों में से जो छोटा है उससे कनेक्टेड किया गया है 20 ओम का एक रेजिस्टेंस किसमें, सीरीज में, यानी कि स्मॉलर कौन सा है, P है। सो यहाँ कनेक्टेड करेंगे 20 ओम को सीरीज के अंदर, सो वो डायरेक्टली प्लस हो जाएगा। ओके, सो एंड अपने अब अपने पास जो रिलेशन बनता है वो कैसा हो जाएगा, P प्लस 20 अपॉन Q इक्वल जो अपने को नल पॉइंट शिफ्ट हो गया कितना, 20 सेंटीमीटर पर, यानी कि जो बैलेंसिंग पॉइंट हो गया अपना वो अब कितना हो जाएगा, 20 सेंटीमीटर। ओके, सो 20 अपॉन 80। ओके, सो अब इन दोनों को अब अपन सोल्व करेंगे तो अपना आ जाएगा P प्लस ट्वेंटी इक्वल होगा Q by four. Okay, so इसको आगे सिंप्लीफाई करेंगे तो ये हो जाएगा four P plus eighty equal किसके आ जाएगा, Q, और Q की वैल्यू कितनी थी अपने पास, नाइन पी। ओके, सो यहाँ से P की वैल्यू सोल्व करेंगे तब अपने पास आ जाएगा फाइव पी इक्वल एट्टी, यानी कि P equal eighty upon five. So basically कितना आ जाएगा, सिक्सटीन ओम। सो जो अपना P था उसको वैल्यू कितनी है अपनी, सिक्सटीन ओम। ओके, एंड अब अपने को वैल्यू फाइंड आउट किसकी करनी है, अपने को वैल्यू फाइंड आउट करनी है what is the value of bigger resistance. ये तो क्या था, स्मॉलर रेजिस्टेंस था। सो अपने को वैल्यू किसकी फाइंड आउट करनी है, क्यू की। तो बेसिकली क्यू कितना है, nine times of P. So P को मल्टीप्लाई कर देंगे किससे, नाइन से, नाइन मल्टीप्लाई पी की वैल्यू है सिक्सटीन। सो ये हो जाता है one forty four ohm. Okay, hope अपनी इसका क्या है आंसर फाइंड आउट कर लिया, यानी कि ऑप्शन सेकंड अपना वो करेक्ट ऑप्शन होगा। Okay, thank you.
Class 6 से 12 से लेके NEET, I I T, JEE mains और एडवांस के लेवल तक 10 मिलियन से ज़्यादा स्टूडेंट्स का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut ऐप या WhatsApp कीजिए अपने डाउट्स 8400 400 400 पर।